दोस्तों फाइनली Realme ने चाइनीज मार्केट में अपना एक new smartphone Realme 10 Pro Plus 5G को लॉन्च कर दिया है। और इस वीडियो में बताएंगे कि चाइनीज मार्केट में इस फोन का क्या प्राइस रखा गया था, कौन-कौन से specification के साथ ये फोन चाइनीज मार्केट में लॉन्च किया गया है और ये फोन इंडिया में कब आएगा और इंडिया में आएगा तो इसका क्या प्राइस हो सकता है। इस वीडियो में पूरे डिटेल में बात करेंगे Realme 10 Pro Plus 5G के बारे में। तो चलिए इस वीडियो को शुरू करते हैं। सबसे पहले इस फोन का अगर लुक का बात करें तो ये फोन बैक साइड से जितना खूबसूरत दिखता है उतना ही अच्छा ये फ्रंट साइड से भी दिखता है, क्योंकि ये फोन फ्रंट साइड से कर्व एमोलेड डिस्प्ले के साथ आ रहा है और ये सेंटर पंच होल वाला डिस्प्ले है। तो ये फ़ोन फ्रंट और बैक दोनों साइड से लुक के मामले में बहुत ज़बरदस्त और तगड़ा स्मार्टफोन है। वहीं इस फ़ोन का अगर प्रोसेसर का बात करें तो इस फ़ोन में मीडियाटेक का डायमेंसिटी 1080 प्रोसेसर दिया गया है, जो कि मीडियाटेक डायमेंसिटी 920 से ज़्यादा बेटर परफॉर्मेंस देगा। तो, तो ये फ़ोन Realme 9 Pro Plus के कंपैरिजन में ज़्यादा अच्छा परफॉर्मेंस देगा। वहीं इस फ़ोन के अगर कैमरा का बात करें तो इस फ़ोन में मेन कैमरा 108 मेगापिक्सल का दिया गया है और दूसरा कैमरा 8 मेगापिक्सल का दिया गया है, जो कि अल्ट्रा वाइड कैमरा है, और 2 मेगापिक्सल का एक डेप्थ कैमरा दिया गया है। वहीं सेल्फी का बात करें तो इस फोन में 16 मेगापिक्सल का सेल्फी कैमरा दिया गया है। वहीं बैटरी डिपार्टमेंट का अगर बात करें तो इस फोन में 5000 एम एच का बैटरी दिया गया है, जो कि 67 वाट के फास्ट चार्ज को सपोर्ट करेगा और 67 वाट का चार्जर जो है बॉक्स में भी दिया गया है और ये यूएसबी टाइप सी पोर्ट के साथ आता है। वहीं ये फोन डुअल स्टीरियो स्पीकर के साथ आता है और ये फोन Realme UI 4.0 पे रन करेगा और out of the box Android 13 के साथ आता है। तो यही सब कुछ इस फोन का हाईलाइटेड specification था जो कि इस वीडियो में आपके साथ शेयर किए। तो इससे देखिए क्लियर है कि ये फोन लुक में तो खतरनाक है, है ही, और उसके बाद डिस्प्ले में भी बढ़िया है, कैमरा डिपार्टमेंट में भी बहुत बढ़िया है और परफॉर्मेंस वाइज भी ठीक ठाक और अच्छा है। जहां तक Realme 9 Pro Plus के कंपैरिजन में और ज़्यादा बढ़िया ही परफॉर्मेंस ये देगा। बैटरी डिपार्टमेंट में भी एकदम बैलेंस है। वहीं इस फोन के अगर प्राइस का बात करें तो देखिए चाइनीज मार्केट में ये फ़ोन सोलह सौ निन्यानवे यूआन रखा गया है, जिसको कि अगर इंडियन रुपीज में कन्वर्ट करेंगे तो ये होता है उन्नीस हज़ार पाँच सौ रुपया मात्र, यानी कि अंडर ट्वेंटी के में ये फ़ोन चाइनीज मार्केट में लॉन्च किया गया है। और अंडर ट्वेंटी के के हिसाब से अगर देखेंगे तो जैसा specification इस फोन का है ना, एकदम क्या बताएं, बहुत तगड़ा और ज़बरदस्त है। लेकिन इंडिया में जब ये फ़ोन आएगा तो आप मान के चलिए कि अंडर ट्वेंटी के में लॉन्च होने का चांस ना के बराबर है, ठीक है। एक परसेंट भी चांस नहीं है कि ये फ़ोन अंडर ट्वेंटी के में लॉन्च होगा इंडिया में। आप मान के चलिए कि इंडिया में ये जब फ़ोन लॉन्च होगा ना तो बहुत ज़्यादा होगा, तो ये पच्चीस हज़ार या साढ़े पच्चीस हज़ार रुपया में लॉन्च हो सकता है, उससे कम प्राइस होने का चांस ना के बराबर है। प्राइस थोड़ा सा और ज़्यादा ही चला जाएगा, लेकिन कम बिल्कुल नहीं हो सकता है। वहीं इस फोन के अगर इंडिया लॉन्च का बात करें तो इस फोन के बारे में अब थोड़ा बहुत टीज जो है ना होना स्टार्ट हो गया है। तो इससे देखिए क्लियर हो रहा है कि हो सकता है कि ये फ़ोन नवंबर के लास्ट होते होते ही इंडिया में लॉन्च हो जाए या फिर दिसंबर में लॉन्च हो, ठीक है। ऑफिशियल कंफर्मेशन तो नहीं है कि ये इस डेट पे ही लॉन्च होगा, लेकिन आप मान के चलिए कि ये फ़ोन अगर इस मंथ के लास्ट तक लॉन्च नहीं होता है तो बहुत ज़्यादा चांस है कि ये फ़ोन दिसंबर लास्ट होते होते इंडिया में लॉन्च हो जाएगा।
वैसे अगर ये फ़ोन पच्चीस हज़ार के प्राइस पे भी इंडिया में अगर लॉन्च होता है ना तो एकदम ज़बरदस्त और तगड़ा डील होने वाला है, ये आप जान लीजिए, क्योंकि जो जो specification के साथ ये फ़ोन आ रहा है ना एकदम ज़बरदस्त है। बस इस फ़ोन में एक ही निगेटिव पॉइंट है कि इसमें कोई भी 3.5 mm का हेडफोन जैक नहीं दिया गया है। बस ये जो है इस फ़ोन का बहुत बड़ा निगेटिव पॉइंट है। अगर इसमें 3.5 mm का हेडफोन जैक का भी मिल जाता ना तो मतलब एकदम बहुत ज़्यादा बढ़िया होता, वैसे इसमें नहीं दिया गया है। वैसे जैसे ही कोई न्यू अपडेट आता है इंडिया लॉन्च से रिलेटेड तो तुरंत आपको इन्फॉर्मेशन दे देंगे। वैसे इस वीडियो में इतना ही। Thank you so much for watching this video.